हेलो दोस्तों, Meer Home Kitchen में आज बन रही है एकदम नए तरीके की सब्जी। रोज़ की सब्जी से अगर आप भी बोर हो गए हैं तो चलिए ये सब्जी बना लेते हैं, आपको बहुत पसंद आएगी। और वीडियो ज़रा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों भी ज़्यादा से ज़्यादा share kar dijiye और मुझे सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। तो उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये नई recipe. तो इस recipe को बनाने के लिए मैंने यहाँ एक भगोना लिया है जिसमें थोड़ा सा पानी लिया है, एक अदरक का टुकड़ा लिया है जिसे दो भाग में कट कर लिया है, पाँच से छः मैंने लहसुन की कलियाँ लिए हैं जिनके मैंने छिलका उतार दिया है, और एक बड़ा प्याज लिया है, छील कर दो भाग में हम इन्हें कट करेंगे ताकि ये अच्छे से उबल सके। और दो टमाटर लिए हैं जिनमें हम थोड़ा थोड़ा सा कट लगाएंगे ताकि अच्छे से उबल भी सके और हमें छीलने में भी थोड़ी आसानी हो जाए। तो बस इन सब चीज़ों को डालकर हम इसे दो से तीन मिनट तक के लिए अच्छे से उबाल लेते हैं। यहाँ मैंने ढाई सौ ग्राम बीन्स ली हैं, आधा किलो पत्ता गोभी और दो आलू लिए हैं। इन्हें हम काट लेते हैं। तो यहाँ हमारी सब्जियाँ कटकर तैयार हो चुकी है। एक बड़ा प्याज था साथ में, उसे भी मैंने कट कर लिया है। और इधर हमारी टमाटर, प्याज, अदरक ये सब अच्छे से उबल चुके हैं। इन्हें हम ठंडा करने के लिए निकाल लेते हैं। निकालने के बाद हम इन्हें ठंडा कर लेते हैं और ठंडा करने के बाद हम अपने टमाटर को छीलेंगे और उसके बाद हम इसका पेस्ट बनाएंगे। तो यहाँ आप ठंडा करके ही लें। मैं थोड़ा सा गरम-गरम छील रही हूँ क्योंकि मुझे थोड़ा सा जल्दी है, मेरी बेटी बहुत ज़्यादा परेशान कर रही है। और आपको दिख भी रहा होगा, आप थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे तो मेरी बेटी का हैंड भी दिख रहा है आपको, क्योंकि वो यहीं लगी है। तो बस मैं इसे छीलने के बाद इसे ग्राइंड कर लेती हूँ। तो अब हमारे जो टमाटर प्याज ग्राइंड हो चुके हैं और पेस्ट बनकर तैयार हो चुका है। तो चलिए अब गैस की तरफ चलते हैं। और मैंने यहाँ गैस पर कढ़ाई को चढ़ा दिया है, थोड़ा सा तेल डाला है। तेल अच्छे से गर्म होने के बाद मैंने यहाँ आधा चम्मच जीरा डाल दिया और जीरा अच्छे से चटकने के बाद मैंने जो बड़ा प्याज काटा था बारीक बारीक उसे डाल देते हैं और उसे एक मिनट के लिए हम अच्छे से फ्राई करेंगे। हमें बहुत ज़्यादा गोल्डन नहीं करना है, बस थोड़ा सा ही हमें प्याज को फ्राई करेंगे। प्याज हमारी अच्छे से फ्राई हो चुकी है। अपनी कटी हुई बीन्स डाल देते हैं और इसे हम दो मिनट के लिए अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। तो सब्जी को जब हम फ्राई करके बनाते हैं, बिना पानी डाले हम सब्जी को गलाते हैं तो सब्जी हमारी बहुत ही ज़्यादा testi banti hai और ज़्यादा टेस्ट आता है। पानी डालकर जो हम सब्जी को गलाते हैं उससे कहीं ज़्यादा टेस्ट हमारा जो तेल में हम उसे गलाते हैं उसमें आता है। तो यहाँ हम दो मिनट के बाद अपना patta gobhi डाल देते हैं और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। और मिक्स करने के बाद हम इसे ढककर एक मिनट तक के लिए पकाएंगे ताकि हमारी patta gobhi अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो अब हम इसे ढक देते हैं।
सब्जी को आप एक बार इसी तरीके से बनाइएगा, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो यहाँ हमारा एक मिनट हो चुका है और पत्ता गोभी अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। तो बस अब हम इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और मिक्स करने के बाद हम अपने आलू डाल देते हैं। आलू भी अच्छे से मिक्स करेंगे और अब हम इस आलू को इसी सब्जी के साथ में पकाने वाले हैं। इसमें पानी नहीं डालेंगे, कोई मसाला नहीं डालेंगे, बस हमें इन्हें फ्राई करते हुए ही पकाना है ताकि हमारे आलू अच्छे से गल जाएं। आधा चम्मच नमक डाल देते हैं। नमक डालने से हमारे बीन्स और आलू बहुत जल्दी से सॉफ्ट हो जाएंगे। तो बस इन सब चीज़ों को अच्छे से एक बार मिला लेते हैं और ढककर हम इसे पाँच मिनट तक के लिए पका लेते हैं। तो इसे ढक देते हैं और गैस का फ्लेम हमें एकदम स्लो रखना है। तो यहाँ पाँच मिनट हमारे हो चुके हैं। एक बार इसे खोलकर चेक कर लेते हैं। अच्छे से इसे एक बार चला लेते हैं। जो हमने टमाटर और प्याज अदरक का जो पेस्ट बनाया था अब हम उसे डाल देते हैं। डालने के बाद हम इसे एक बार अच्छे से मिलाएंगे और मिलाने के बाद हम इसमें अब थोड़े से सूखे मसाले ऐड कर देते हैं। एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, कलर के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा सा कलर आएगा। और आधा चम्मच हल्दी डालेंगे। नमक हमने पहले से ही डाल दिया था, एक बार आप चेक कर लीजिए, अगर आपको कम लगे तो आप इसमें नमक और डाल सकते हैं। लेकिन मुझे अपनी सब्ज़ी में नमक जो मैंने चेक किया है सही लग रहा है तो मैं इसमें नमक नहीं डाल रही हूँ। इन सभी चीज़ों को एक बार अच्छे से चला लेते हैं और चलाने के बाद हम इसे ढककर दो मिनट के लिए पकाएंगे। तो दो मिनट हमारे हो चुके हैं और सब्जी को खोलकर देख लेते हैं। एक बार इसे अच्छे से चलाएंगे और चेक करेंगे कि हमारे आलू गल चुके हैं या नहीं। आलू अगर गल जाएं तो गैस का फ्लेम ऑफ कर दें और अगर आपको थोड़ी बहुत कसर बाकी लगे तो इसे एक या दो मिनट के लिए ढककर और पका लीजिए। तो यहाँ मेरी सब्जी बनकर तैयार हो चुकी है, आलू काफ़ी अच्छे से गल चुके हैं। तो बस मैं गैस को ऑफ़ कर देती हूँ और थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे, हरा धनिया डालकर गार्निशिंग करेंगे। तो सब्जी को और भी ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए मैं हरा धनिया डाल देती हूँ। आपके पास हरा धनिया है तो डाल दीजिए, अगर नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। बरसात चल रही है, हरा धनिया मिलने में थोड़ी सी दिक्कत हो रही है। मेरे पास भी थोड़ा सा ही था तो मैंने वही काट के डाल दिया है। मैंने भी और मंगाने के लिए बोला था बट मिला नहीं था। तो थोड़ा सा गरम मसाला और हरा धनिया डाल के हम इसकी गार्निशिंग करेंगे और इसे ढककर एक मिनट के लिए रख देते हैं। और एक मिनट के बाद हम इसे खोल कर देख लेते हैं। तो यहाँ सब्जी हमारी बनकर तैयार हो चुकी है। गर्मा गर्म सब्जी आप रोटी पराठे या फिर चावल के साथ में सर्व कर सकते हैं। आप इसे पूरी के साथ में बनाइए, इतनी ज़्यादा टेस्टी लगती है। एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करके देखिए। मेरे कहने एक बार आपने अगर ये सब्जी बना ली ना तो उंगलियां चाटते रह जाएंगे। ना तो आप पत्ता गोभी अकेला बनाएंगे, ना ही आप बीन्स को अकेला बनाएंगे। दोनों सब्जी को आप मिक्स करके ही बनाओगे क्योंकि इतनी ज़्यादा टेस्टी है ये सब्जी। एक बार आप इस तरीके से ज़रूर बनाइएगा, जिस तरीके से मैंने बनाई है आपको बहुत पसंद आएगी।
कैसी लगी ये आज की वीडियो कमेंट में ज़रूर बताइएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।